हिमाचल प्रदेश में शिक्षा के प्रचार प्रसार के साथ साथ अब सूबे के बच्चों को संसकारी शिक्षा कैसे दी जाए इस तिशा में शिक्षाबोर्ड ने एक नई पहल की है शिक्षा बोर्ड की और से अब हर स्कूलों में सुभे की सभा में कुलगीत बजाने का फैफला लिया है इसके साथ ही हिमाचल के पर्यावरन और इस प्रदेश की खुबसूरती समेथ यहां की सभ्यता और संस्कृती से ओत प्रोद कुछ प्रार्थनाई भी शिक्षा बोर्ड ने तयार की है जिन्हें इस बार के Šीत कालीन सतर के दॉरान मुख्यमंतरी जैराम ठाकुर के जरिये शिक्षा बोर्ड रिलीज करेगा इसके साथ शिक्षा बोर्ड धर्मशाला ने ये भी फैसला लिया है कि अब प्रदेश की दूसरी राजभाशा संस्कृत में भी शिक्षा बोर्ड के दस्तावेजों और पत्रों को निकाला जाए बोर्ड के चियर्मेन डॉक्टर सुरेश कुमार सोनी की माने तो इससे पहले शिक्षा बोर्ड ही नहीं समूचे प्रदेश में सरकारी विफाग महस अंग्रेजी और हिंदी में ही अपने दस्तावेजों और पत्रों को निकाला करते थे मगर अब शिक्षा बोर्ड एक मात्र ऐसा सरकारी संस्थान बन गया है जो पहली मरतवा तीनों भाशाओं में अपने पत्रों को निकालेगा इसके साथ ही डॉक्टर सुरेश सोनी ने कहा कि शिक्षा बोर्ड प्रदेश के बच्चों के सुनहरे वविश्य के लिए जो बन पड़ता है उसको करने का भरसक प्रयास कर रहा है ताकि हिमाचल का वविश्य सुनहरा हो सके अभी हमारा स्कूलों से स्बंदित कोई कुल गीत नहीं था तो इसके उपर विचार किया गया कि पाट सालाओं में पुरे हिमाचल में कुल गीत बजे और इस कुल गीत में जो बरतमान की सिक्षा निती है वो किस परकार की है इस वात का भी उसमें पूरा जिकर है और साथ हिमाचल प्रदेश के सौंदर्या के उपर भी हिमाचल प्रदेश के इतिहास पर और सिक्षा निती किस परकार से प्रतिभा का परिस्कार करती है कैसी सिक्षा निती चाहिए इन सब बातों को लेकर एक कुल गीत का निर्मान किया जा रहा है जो पूरे विद्द्द में बजेगा इसके साथ साथ कुछ प्रार्थनाएं जो थिमेटिक हैं परेवरन की रक्सा हम कैसे करें पेड़ों का क्या महत्व है सच बोलने की रहा पर चलना चाहिए और हिमाचल बंदन मेरे हिमाचल यानि जिस प्रदेश से हम उसका बंदन करते हैं क्योंकि हम भारत प्रवासी होने के साथ साथ हिमाचल परदेश में रह रहे हैं तो इसका भी हमें गौरव है तो इसके उपर भी एक प्रार्थना बनाई गयी है चुकि बहुत ही सुन्दर प्रार्थना हैं और मानिमुख्यमंत्री जिब प्रवास पे आएंगे और बोड को कारेकर मिलेगा तो उस वक्त ये सारा रिलीस कर दिया जाएगा जिसमें कि कुलगीत भी होगा विद्यल्य कुलगीत भी और प्रार्थना है इसके उपर काम चल रहा है और साथ ही साथ आप सभी जानते हैं कि हिमाचल परदेश शिक्षा बोड एक ऐसा पहला संस्तान बना था जिसने कि संस् कर दोरा दूसरी भासा ऐसा घोसित कर दिया गया है राज भासा तो जो न्यूस लेटर है वो तीन भासिया बनाने वाला पहले इंसिजूशन बोड हुआ है तो तीन भासिया न्यूस लेटर हमने पहला निकाल दिया दूसरा न्यूस लेटर भी हम निकालने वाले हैं और जि होता था उसे बहुत कम यानि पचास साथ हुमर रिशोर्स के साथ दिन रात काम करके रिजल्ट चाहे सामाने रिजल्ट जो था वो हमने निकाले समय पर निकाले पुस्टकों का वित्रन भी इसके लिए तो केंदर सरकार के द्वारा परसंसा की गई है हिमाचल परदे स्टेट की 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 पुस्ट कें भी कोविट काल में समय रहते हैं हर एक बच्चे के हाथ में पहुचा दी है तो यह सारा आन्य जो टेस्ट है चाहे टेट का टेस्ट है चाहे डियल्ट है यह सामाने गतिवी दिया हमारे बिना रोक टोक कि किसी भी परकार का कोई वेब्दान नहीं हुआ और यह सारी हमने बोर्ड जो है वो सामने तौर पर कारे कर रहा है हिमाचल दिस्तक वेब टीवी के लिए धरमशाला से राजेश कुमार